रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे को समंदर तक जाना ही पड़ेगा। केवल सोचता ही मत रहे एग्जाम से लड़ने वाले मुसाफिर, नंबर पाने के लिए तो मेहनत करना ही पड़ेगा। जय हिंद दोस्तों, तो क्या हाल है, मेरा नाम है विकास। तो आज मैं आपके लिए class 10th वालों के लिए Samajik vigyan के ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाया हूँ जो कि बोर्ड एग्जाम में आने तय हैं, तो इनको आप लोग जरूर तैयार कर लें। पहला क्वेश्चन यहाँ पर कहता है, फ्रांस की क्रांति के किन्हीं दो दार्शनिकों को नाम लिखिए। तो दो दार्शनिक आपसे पूछ लेता है कभी-कभी और दो नंबर का पूछता है, तो याद रख लेना कि भाई फ्रांस की क्रांति के जो दो दार्शनिक हैं वो हैं रूसो और वाल्टेयर। हमेशा याद रखना रूसो और वाल्टेयर, ठीक है। आगे बढ़े, दूसरा क्वेश्चन कहता है, आर्य समाज की स्थापना किसने की, इसकी स्थापना कब की गई थी? तो ये पूछा गया। तो आर्य समाज की स्थापना जो की थी वो किए थे स्वामी दयानंद जी ने, ठीक है। और ये कब की गई थी? तो 1874 ईस्वी में। तो ये आप याद रखना भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ें, लोकतंत्र के लिए जातिवाद घातक है, इसके दो कारण लिखिए। तीसरा क्वेश्चन, ठीक है, ये अगर आएगा ये भी दो नंबर का आएगा, याद रखना। तो लोकतंत्र के लिए क्या घातक है? तो सबसे पहला तो भाई जातिवाद है ना। हमारे देश में जातिवाद बहुत ही है, आप देखते हो हर, हमारा हर एक कम्युनिटी जाति में बटा हुआ होता है। आप ब्राह्मण को ले लो तो वो भी अपने कम्युनिटी में कई कम्युनिटी में बटे होते हैं। आप किसी भी के ले लो, हिंदू कितने आप होंगे देखते हो, मुस्लिम भी हैं तो शिया सुन्नी और खान कौन कौन है, मतलब अलग-अलग कम्युनिटी में अलग-अलग जातों में बटा होता है। एक तो हिंदू और मुस्लिम को लेकर लड़ाई होती है, फिर दूसरी क्या लेकर लड़ाई होने लगती है कि भाई अपने ही हिंदू हिंदू में ही अलग-अलग कि भाई ये ये कास्ट का है, ये ये कास्ट का है, सब अलग-अलग कम्युनिटी में बटे हुए हैं। तो ये जातिवाद बहुत ही बुरी व्यवस्था है कि भाई जातिवाद समाज में असमानता को बढ़ावा देता है। असमानता का मतलब है भाई कोई भी लोग अपने केवल जाति को सपोर्ट करता है, दूसरी जाति को सोचता है यार ये तो गैर गुजरी है, मतलब ये हमसे क्या है, मतलब उसकी मदद नहीं करता है ना, ये होता है उससे लड़ाई करते हैं, उसको नीचे दिखाने की कोशिश करते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो आप लोग इतना तो समझते हो यार, और इससे मैं सख्त विरोध में हूँ, हमेशा से रहा हूँ, ठीक है। आगे बढ़ें, जातिवाद व्यवस्था वाले समाज में मतदान से चुनी हुई सरकार मूल्यों की बजाय जाति का पक्ष पोषण करती है। आप हमारे देश में भी देखोगे जब चुनाव आता है जातिवादी मुद्दा जरूर भड़कते हैं, कहीं पर कुछ होता है, कहीं पर दंगे होते हैं जाति को लेकर। आप देखोगे मुस्लिम हिंदू में हमेशा तकरार रहता है, ये सरकारें ही करती हैं भाई, जो वहाँ के नेता होते हैं वो ही करवाते हैं, वरना आप अपने आसपास देख लो भाई, कोई नहीं, कोई तकरार नहीं होता, कोई लड़ाई नहीं होती। मुस्लिम हिंदू से बोलेगा भाई हर चीज़ नमस्कार सब करेगा, और हिंदू मुस्लिम से सब आपस में साथ मिलकर गप्पे लड़ाते हैं भाई, बैठते हैं उठते हैं सब कुछ करते हैं। लेकिन फिर भी न्यूज़ चैनल में देखेंगे तो बस लगता है बस हिंदू खतरे में या मुस्लिम खतरे में, तो ऐसे ऐसे मतलब आते हैं भाई, और न्यूज़ चैनल भी वाले ऐसे ही साथ देते हैं ना, और वो भी अपना केवल टीआरपी बढ़ाने में लगे रहते हैं। तो मैं आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है, और मेरा कोई मकसद नहीं है किसी की भावनाओं को ठेस पहुँचाना, ठीक है। आगे बढ़ें, आगे भारतीय लोकतंत्र की दो विशेषताएं लिखिए, ठीक है। चौथा क्वेश्चन है, तो भारतीय लोकतंत्र की दो विशेषताएं क्या-क्या हो सकती हैं? पहला समानता, लोकतंत्र का मुख्य आधार है। हमारा देश जो है वो क्या है, लोकतांत्रिक भी है, आप जानते हो, ठीक है, लोकतांत्रिक है।
और क्या है भाई, गणतांत्रिक है। गणतांत्रिक मतलब एक संविधान से चलता है, ठीक है। संविधान है हमारे देश का, क्योंकि हर चीज़ संविधान का पालन ही करती है, संविधान का पालन करना ही पड़ेगा अगर किसी को अपने देश में रहना है तो, है ना। तो ये है, तो समानता होती है पहली बार, लेकिन समानता में असमानता की बात अलग होती है, ठीक है। वो तो जाति वाले मुद्दे को मैंने समझाया आपको। और उसके बाद दूसरा आता है कि भाई लोकतांत्रिक व्यवस्था में नागरिकों को सामाजिक, राजनीतिक तथा आर्थिक स्वतंत्रता प्राप्त होती है। हमारे यहाँ सामाजिक राजनीतिक आप स्वतंत्रता प्राप्त है, आप जानते हो कि भाई समाज में हम कुछ भी कर सकते हैं ना, अपना धर्म का प्रचार कर सकते हैं, अपना धर्म मान सकते हैं, कोई भी हमें नहीं रोक सकता कि आप ये मानो ये मानो, कोई भी कुछ नहीं कह सकता, है ना। सामाजिक हमें स्वतंत्रता है। दूसरा राजनीतिक स्वतंत्रता है, हम अगर प्रधानी का चुनाव आ रहा है, विधायकी का, आप उसके योग्य हैं तो आप बिल्कुल लड़ सकते हैं, कोई आपको रोक नहीं सकता, आप निर्दलीय ही लड़ सकते हैं पर लड़ सकते हैं ना। तो इसका राजनीतिक स्वतंत्रता भी है और आर्थिक भी है कि भाई हम अपने धन को सेव कर सकते हैं, कुछ भी व्यापार कर सकते हैं, तो आर्थिक स्वतंत्रता है। आर्थिक का मतलब धन से संबंधी जो भी है ना कार्य। आगे बढ़ें, आई होप आप समझ रहे होंगे। आगे है जर्मनी के एकीकरण में, ये पांचवा क्वेश्चन होगा आई होप, है ना। तो जर्मनी के एकीकरण में सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसका था? जर्मन राष्ट्र का प्रथम सम्राट कौन घोषित किया गया? मैंने इसके बारे में बताया था पीछे भी। तो जर्मनी के एकीकरण में सबसे महत्वपूर्ण योगदान जो था ऑटो वॉन बिस्मार्क का था, आप याद रखना, ऑटो वॉन बिस्मार्क। और प्रथम सम्राट को विलियम प्रथम को घोषित किया गया था, ये आप याद रखना। और ये 2022 में क्वेश्चन पूछा गया था भाई, ठीक है, तो याद कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ें, फ्रांस की क्रांति के दो परिणाम बताइए। तो आपको फ्रांस की क्रांति के दो परिणाम बताने पड़ेंगे। पहला देखिए, फ्रांस की क्रांति में क्या हुआ था भाई, आप जानते हो फ्रांस में पहले राजतंत्र था, मतलब राजा ही वहां का शासन करता था, लेकिन फिर एक उभरा नेपोलियन, आप देखे होंगे नेपोलियन के बारे में तो सुना होगा। नेपोलियन ने क्या किया वहां पर कि भाई फ्रांस से निरंकुश राजतंत्र का अंत हो गया, ठीक है, निरंकुश राजतंत्र का अंत हो गया। निरंकुश राज, निरंकुश का मतलब क्या है भाई कि जिसमें कोई भी अंकुश नहीं है, है ना, मतलब पूंजीपतियों के अधीन होता है पूरा शासन और देश में पूरा मतलब गरीबों को सताया जाता है, मतलब निरंकुश होते हैं सभी लोग। तो ये है निरंकुश राजतंत्र का मतलब। और निरंकुश राजतंत्र का अंत हो गया भाई, है ना, फ्रांस की जब क्रांति हुई, क्रांति इसीलिए तो हुई थी कि वहां से राजा हटाया जाए और वहां एक संविधान बनाया जाए। और दूसरा न्याय व्यवस्था का पुनर्गठन हुआ और पूरे देश में समान कानून संहिता को लागू किया गया, जिसको नेपोलियन संहिता आप जानते हो, और नेपोलियन ने बहुत सुधार किया था। आगे बढ़ें, आगे है असहयोग आंदोलन कब और क्यों वापस लिया गया। तो असहयोग आंदोलन आखिर कब और क्यों वापस लिया गया था? तो देखिए असहयोग आंदोलन के बारे में पढ़िए कि भाई गांधी जी का असहयोग आंदोलन पूर्णतः अहिंसक था। अहिंसक का मतलब जिसमें कोई भी खून खराबा ना हो, अहिंसक होता है, ठीक है। लेकिन देश में इसकी प्रसिद्धि जब वो प्रसिद्ध होने लगा कि बढ़ने के साथ ही इसमें हिंसा की वृद्धि हुई। भाई कोई भी चीज़ पॉपुलर होगा तो उसमें कुछ ना कुछ असामाजिक तत्व आ ही जाते हैं, उसको भावना को मतलब उसको ठेस पहुंचाने के लिए। आप अभी किसान आंदोलन के ले लो, वहाँ भी ऐसे ही कितनों की कुछ लोगों की मौत हुई, कुछ बहुत ही जातिवादी मुद्दे हुए आप हमारे देश में भी। तो इस तरीके के मतलब जब वो पॉपुलर होता है कोई भी चीज़ तो उसमें कुछ अहिंसात्मक, हिंसात्मक तत्व आ ही जाते हैं, ठीक है। तो भारत के साथ ही इसमें हिंसा की वृद्धि हुई। और देखिए पाँच फरवरी 1922 को गोरखपुर के चौरा चौरी में हिंसक भीड़ ने थाने में आग लगा दी, जिसमें कई पुलिस वाले जलकर मर गए। इस घटना से क्षुब्ध होकर यानी दुखी होकर गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। बिल्कुल सरल है, पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी आप याद रखना। और हिंसा अहिंसा का मतलब याद रखना। हिंसा का मतलब होता है खून खराबा, अहिंसा का मतलब होता है भाई आ, मतलब खून खराबा नहीं करना, बिल्कुल शांति तरीके से अपने पूरे जो भी हम आंदोलन कर रहे हैं उसको निपटाना, उसको पूर्ण करना, है ना। आगे बढ़ें, औद्योगिक औद्योगिकरण औद्योगिकीकरण के कारणों का वर्णन करें। औद्योगिकीकरण के क्या क्या कारण होते हैं? देखिए औद्योगिकीकरण के कारण होते हैं कि भाई आवश्यकता आविष्कार की जननी होती है, है ना। आविष्कार करने के लिए किसी भी चीज़ को आवश्यकता तो होगी। जैसे कि हमें मान लो इस मोबाइल की आवश्यकता थी तो किसी ने मोबाइल का आविष्कार किया, ठीक है। हमें चप्पल की आवश्यकता थी तो किसी ने चप्पल बनाया। हमें लाइट की आवश्यकता थी, इलेक्ट्रिसिटी की आवश्यकता थी, बल्ब की आवश्यकता थी, सभी ने कुछ ना कुछ बनाया। तो औद्योगिकीकरण के कारण तो ही संभव हो पाया। तो आवश्यकता आविष्कार की जननी, नई नई मशीनों का आविष्कार होता है औद्योगिकीकरण के कारण। जैसे अभी देखो गाड़ियाँ बन गई, रेल बन गए, बहुत सारी टेक्नोलॉजी आ गई। कोयले एवं लोहे की प्रचुरता होती है ना, इसमें औद्योगिकरण में प्रचुरता होनी चाहिए और फैक्ट्री प्रणाली की शुरुआत होती है, ये आप याद रखना है। हो गया। तो आगे बढ़ें, मृदा अपरदन क्या है, इसके दो प्रमुख कारण बताना है आपको। तो मृदा अपरदन होता क्या है भाई? बिल्कुल सिंपल, मान लो यहाँ पर कोई मिट्टी पड़ी है, ये उठकर जब कहीं दूसरी जगह चली जाएगी तो इसी को बोलेंगे मृदा अपरदन। यानी मृदा को उसके स्थान से उठाकर दूसरे स्थान तक ले जाना मृदा अपरदन कहलाता है। मृदा अपरदन के दो प्रमुख कारण क्या क्या हो सकते हैं? पहला वनोन्मूलन। वनोन्मूलन का मतलब क्या है भाई? वन जब कट जाता है, आप देखोगे पेड़ पौधे जो होते हैं, पेड़ जो होता है वो आप देखोगे, जैसे मान लो ऐसे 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 करके कोई पेड़ है, ठीक है, इस तरीके से ये अपनी जड़ें फैलाए रहता है और अपने आसपास की मिट्टी को बांधे रखता है। जैसे घास ले लो, है ना, वो मतलब टूटने नहीं देता, मिट्टी को बहने नहीं देता। लेकिन जब पेड़ कट जाते हैं तो वहाँ की मिट्टी फिर बहने लगती है, नहीं मृदा अपरदन होने लगता है, तो उसको बोलते हैं मतलब वनोन्मूलन, ठीक है। दूसरा, नदियों में पानी से बड़े पैमाने पर भूमि कटाव। तो जो नदियाँ हैं जैसे गंगा, यमुना, कुछ भी हैं, जितनी भी नदियाँ हैं, इनमें से क्या होता है कि कटाव होता जाता है, तो उसमें मृदा अपरदन बहुत तेज़ी से होता है। तीसरा आप लिख सकते हो जोताई भी है ना, जोताई, लेकिन जोताई तो करना ही पड़ेगा क्योंकि भाई जब ट्रैक्टर मान लो खेत में घुसता है उसमें कुछ मिट्टी लिपट कर दूसरे खेतों तक चली जाती है, वो भी मृदा अपरदन ही तो होता है, तो आप लिख सकते हो, ठीक है। आगे समवर्ती सूची के चार विषयों का उल्लेख करना है आपको, ठीक है। चार सूची मतलब समवर्ती सूची क्या होती है, इसमें राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों की सहमति से कोई भी कानून बनता है, ये आप याद रखना, क्योंकि दोनों की सहमति नहीं होगी तो कानून नहीं बन सकता। कुछ यही होते है समवर्ती सूची। इसमें होता है शिक्षा। भाई शिक्षा में कुछ भी बदलाव करना है तो केंद्र और राज्य सरकार दोनों को सहमत होना पड़ेगा। जैसे वन विभाग की ज़मीन आप देखो कोई नहीं ले पाता जल्दी, है ना, चाहे वो रोड बनाना हो चाहे प्रधानमंत्री वाला हो, क्यों? क्योंकि उसके पास बहुत पावर होती है। राज्य सरकार और केंद्र सरकार में आते हैं, दोनों से अनुमति लेनी पड़ती है। आगे मज उसमें कुछ भी बदलाव करने के लिए, ठीक है। मजदूर संघ, तो मजदूर संघ भी है हमारे समवर्ती सूची में और विवाह भी समवर्ती सूची में आता है, याद रखना। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी लाइक करना, चैनल पर नए हो भाई साहब क्या करना है आपको, सब्सक्राइब। <laughs> मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।